रावन सहींता में बताए हैं समोहन और धन प्राप्ति की ये साथ चमतकारी उपाए सफेद आंकड़े के फूल को छाया में सुखा ले इसके बाद सफेद गाय के दूद में मिलाकर इसे पीस ले और इसका तिलक लगाए ऐसा करने पर व्यक्ति का समोहन और वर्वच्च बढ़ता है यदि दुर्वा को कपिला गाय यानि सफेद गाय के दूद के साथ पीस कर रोज इसका तिलक लगाया जाए तो व्यक्ति को हर काम में सफलता मिलती है सभी लोग बात मानते हैं अपामार्ख के बीज को बक्री के दूद में मिलाकर पीस कर लेप बना ले इस लेप का तिलक लगाने से व्यक्ति का समाज में आकरसन बढ़ जाते हैं और सभी लोग बात मानते हैं बिल पत्र और बिजोरा निम्बू लेकर उसे बक्री के दूद में मिला कर पीस ले इसके बाद इससे तिलक लगा है ऐसा करने से आकर्षन बढ़ता है बिजोरा जन्माश्टमी की टाइम पे वजार में खुब प्राप्त होता है धन्प्राप्ति का उपाएं किसी भी सुब समय या सुब दिन में सुब़ जल्दी उठे और इसके बाद नित्य कर्मों से निर्वर्थ होकर किसी पवित्र नदी या तलाप के किनारे जाकर सांत मन से बटविर्च के नीचे चमड़े का आसन लविछाएं और आसन पर बैठकर धन्प्राप्ति मंत्र का जब करें धन्प्राप्ति का मंत्र है ओम रीम स्रीम क्लीम नमा ध्व ध्व स्वाहा एक बार फिर से सुने धन्प्राप्ति का मंत्र ओम रीम स्रीम क्लीम नमा ध्व ध्व स्वाहा इस मंत्र का जब आपको 21 दिनों तक रोज सुबर करना चाहिए मंत्र जब के लिए रुद्राक्ष की माला का उपयोग करे 21 दिनों में अधिक से अधिक संख्या में मंत्र जब करे यह मंत्र सिध होने के बाद धन लाप के योग बन सकते हैं धन बादा दूर करने के लिए यदि किसी व्यक्ति को धन प्राप्त करने में बार बार बादाएं आ रही है तो यह उपये 40 दिन तक रोज करना चाहिए उपये के अनुसार धन प्राप्ति मंत्र का जब रोज 108 बार करना है मंत्र है ओम सरस्वती इस्वरी भगवती मंत्र एक बार फिर से सुनिये ओम सरस्वती इस्वरी भगवती मंत्र का जब नियमुत रूप से करने पर किछी कुछी दिनों में मात्र महालक्षमी की किरबा प्राप्त हो जाएगी और आपके धन में आ रहे ही बाधाय दूर होने लगीगी कुबेर देव को प्रसंड करने के लिए इस मंत्र का जब तीन महा तक रोज करना है जब केवल 108 बर ही करना है मंत्र है ओम यक्छाय कुबरय वेस्वरनाय धन धन्यादी पतिये मंत्र एक बाध फिर सुनिये मंत्र जब करते समय अपने पास एक कोड़ी को रखे जब तीन महा हो जाए तो यह कोड़ी अपने तिजोरी में यह जहां आप पैसा रखते हो वहां रखे